नमस्कार Pmkk परिवार में आपका स्वागत है। हम सभी जानते हैं कि Rudraksha का संबंध भगवान शिव जी से है, लेकिन हमें यह समझ में नहीं आता है कि Rudraksha शिव जी को क्यों समर्पित है। तो इस लेख में हम Rudraksha के संबंध में आपके सभी संदेहों और प्रश्नों को दूर करते हैं। Rudraksha भगवान शिव के आंसुओं से निकले पेड़ों से प्राप्त होता है, इसलिए इसे भगवान शिव का रूप भी माना जाता है। Rudraksha रुद्र प्लस अक्ष से बना है। रुद्र का अर्थ है भगवान शिव जी और अक्ष का अर्थ आंसू है। ग्रंथों के अनुसार Rudraksha को भगवान शिव जी का एक रूप माना जाता है। Rudraksha को लेकर हमारे धार्मिक और पौराणिक ग्रंथों में भी इसके मामले मिलते हैं, जिससे Rudraksha नाम के वृक्ष की उत्पत्ति हुई। Rudraksha की उत्पत्ति के बारे में Shiva Purana में यह भी मिलता है कि हिमालय पर स्वतंत्र रूप से घूमने वाले Mahabali Asuraraj Tripurasur को मारने के लिए भगवान शिव जी को उनसे भीषण युद्ध करना पड़ा था। उस युद्ध में बहुत व्यस्त होने के कारण शिव की आंखें फड़कने लगीं। गुस्से और लाली से उसकी आंखों से आंसू छलक पड़े। तब Brahma Ji ने आदेश दिया कि आंसू एक वृक्ष के रूप में उत्पन्न हो। उस वृक्ष से जो फल आता है उसे Rudraksha कहते हैं। Rudraksha एक शक्तिशाली बीज है जो हमें सकारात्मक ऊर्जा देता है। Rudraksha एक ढाल के रूप में भी कार्य करता है। यह हमारे आसपास की नकारात्मक ऊर्जाओं से भी हमारी रक्षा करता है। Rudraksha पहनने वाले को कोई भी नकारात्मक ऊर्जा नुकसान नहीं पहुंचा सकती है। Shiva Purana में एक से चौदह मुखी Rudraksha का उल्लेख है। प्रत्येक मुख का अपना महत्व है। धन्यवाद।